दोस्तों, यह सोलर पावर प्लांट का transformer यार्ड है, जिसमें L A, C T, P T, isolator, circuit breaker और transformer लगा हुआ है, जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है। सभी का यूज हम आगे नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। जैसा कि आप सभी देखे होंगे कि अगर कहीं transformer लगा हुआ है या पैनल लगा हुआ है तो उसको बॉडी से earth कर दिया जाता है। ये बॉडी से earth किस लिए किया जाता है, इस वीडियो में हम बताएंगे। दोस्तों, अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, transformer हो या अन्य कोई उपकरण हो या इक्विपमेंट हो तो उसकी बॉडी को earth इसलिए किया जाता है, नंबर वन ह्यूमन सेफ्टी के लिए, नंबर दो उस इक्विपमेंट की सेफ्टी के लिए बॉडी को earth करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब वह चार्ज रहेगा तो उसमें लीकेज करंट कुछ न कुछ ज़रूर रहेगा। उस लीकेज करंट को ग्राउंड करने के लिए हम उस बॉडी को earth करते हैं। अब सवाल यह है कि लीकेज करंट आता कहाँ से है। Transformer को जब लाइन लीड से कनेक्ट किया जाता है तब लाइन लीड को बुशिंग के थ्रू आइसोलेट किया जाता है और जो transformer में कोर लगी होती है उस कोर को चैनल से earth करते हैं कॉपर पत्ती से, और चैनल को transformer टैंक की बॉडी से earth किया जाता है। कोर को चैनल से earth इसलिए किया जाता है जो लीकेज फ्लक्स की वजह से जो लीकेज करंट जनरेट हो वो ग्राउंड हो जाए। जब हम transformer बॉडी को earth नहीं किए रहें किए रहेंगे तो ट्रांस तो जो करंट होगा लीकेज करंट उसी में रोटेट करता रहेगा और उसकी लाइफ को कम कर देगा। दूसरी बात यह है कि अगर कोई व्यक्ति वहाँ गया, उसको टच किया तो उसको शॉक लग सकता है, इसलिए transformer बॉडी को या कोई पैनल हो उसको earth किया जाता है। मेन है लीकेज करंट हो या वोल्टेज हो उसको ग्राउंड करने के लिए बॉडी को earth किया जाता है। ह्यूमन सेफ्टी के लिए ही earth किया जाता है और इक्विपमेंट की सेफ्टी के लिए भी earth किया जाता है। इस C T, P T, L A, isolator, circuit breaker का यूज किस लिए किया जाता है और कैसे कनेक्ट किया जाता है, इसको देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।